एक और स्टॉक है जिस पर किया जाए फोकस और वह है Allcargo Logistics. इस पूरी कंपनी में एक बड़ी और तगड़ी रिस्ट्रक्चरिंग हुई है। क्या हुई है ये रिस्ट्रक्चरिंग, कैसे होगा फायदा शेयर होल्डर्स को, और स्टॉक आज कमजोर बाजार में जो मजबूत है उसकी सारी डिटेल्स लेकर हमारे साथ हैं वरुण। वरुण बताइए।
डेफिनेटली अनिल जी, तो Allcargo का जो बेसिक कारोबार है ना, इसको तीन कंपनी में डिमर्ज किया जाएगा। एक होगी Allcargo Logistics, दूसरी होगी Allcargo टर्मिनल्स, और तीन, एक एग्जिस्टिंग होगी, एक एग्जिस्टिंग होगी, दो एडिशनल होगी, जो दो नई कंपनी आएगी वो एडिशनल होगी, वो होगी Allcargo टर्मिनल्स और Allcargo Trans India Realty and Logistics Park.
तीन या दो? तीन। अच्छा, मुझे लगा दो। अच्छा, एक जो है वो तो रहेगी। अच्छा,
तो ये दो रिजल्टेंट कंपनीज होगी जिसमें कहीं ना कहीं जो डीमर्जर है वो किया जाएगा। अब कौन सा कारोबार किसमें जाएगा ये आपको समझना है। Container freight station, inland container depot और बल्क Logistics कारोबार जो है वो Allcargo टर्मिनल्स में जाने वाला है। इंजीनियरिंग, इक्विपमेंट लीजिंग और हायरिंग सॉल्यूशंस और बाकी एसेट्स जो है वो ट्रांस इंडिया रियल्टी और Logistics पार्क में डिमर्ज होगा। सभी तीन कंपनी जो है उसमें शेयर होल्डिंग जो है वो अलग अलग रहने वाली है। अगर आप देखेंगे, सॉरी, तीनों में जो शेयर होल्डिंग है वो सेम रहेगी। प्रमोटर्स के पास करीब 69.9% के आसपास होगा, पब्लिक के पास करीब 30% के आसपास का हिस्सा होगा। जो डीमर्जर होगा उसके बाद Allcargo के हर एक शेयर के लिए Allcargo टर्मिनल्स और Trans India Real Estate and Logistics के एक शेयर दिए जाएंगे, यानी कि सब में एक एक शेयर के आसपास आपको दिए जाएंगे। Allcargo के पास क्या रहेगा तो international international supply chain, express logistics और कंटेनर Logistics का जो कारोबार है वो Allcargo Logistics में रहने वाला है। यानी कि करीब करीब 78-79% के आसपास का कारोबार जो है वो Allcargo के पास होगा। बाकी करीब 15 या 16% के आसपास का कारोबार जो है वो Allcargo टर्मिनल्स प्राइवेट लिमिटेड में जाएगा और 5.6% के आसपास का जो कारोबार है वो ट्रांस इंडिया रियल एस्टेट कारोबार में जाने वाला है। और इन दोनों ही कंपनी को जो कि बाद में डीमर्जर के बाद बनेगी, उन दोनों ही को इस कंपनी का लिस्ट करने का प्लान है। जाहिर सी बात है ये अलग-अलग कारोबार पे अलग-अलग तरीके से फोकस करना चाहते हैं और काफी हद तक ग्रोथ लाना चाहते हैं हर कारोबार में। इसके लिए सारे कारोबार को अलग करके यहाँ पे डीमर्जर किया जा रहा है। हाँ, और जो ब्लैकस्टोन के साथ इनकी जेवी है वो Trans India real realty and logistics park जो है उनके पास ही रहने वाली है। तो ये पूरा डीमर्जर है, ये पूरा स्ट्रक्चर है। जाहिर सी बात है स्ट्रक्चर को अच्छा करने के लिए और ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स को अच्छा करने के लिए, एक एक कारोबार पे फोकस करने के लिए ये पूरा डीमर्जर किया जा रहा है।
ओके, तो ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स को बेहतर करने के लिए ये पूरा डीमर्जर किया जा रहा है। Allcargo Logistics आज थोड़ा स्टॉक भी एक्शन में आते हुए दिख रहा है इस खबर के दम पर। देखते हैं यहाँ से फिर अपने लेवल्स होल्ड कर पाएगा या नहीं।